Hello friends, welcome back to our channel. आज मैं फिर से आपके साथ यहाँ पे एक ब्लाउज का Cutting stitching ट्यूटोरियल लाई हूँ। ये देखिए, यहाँ पे मैंने ये ब्लाउज लिया है, इसका आज मैं stitching वीडियो आपके साथ यहाँ पे शेयर करूँगी। तो इसको हम एक जिस design में बनाएंगे, पूरी वीडियो लास्ट तक देखिएगा हम इसको किस तरीके से बनाते हैं। ये जो design दिया है, ये design हमारा नेक लाइन है। ये हम फ्रंट पे भी रख सकते हैं, बैक पे भी रख सकते हैं, बट क्योंकि मैं बैक डीप नेक बना रही हूँ इसलिए मैंने इसको फ्रंट पे सिलेक्ट किया और मैं यहाँ पे फ्रंट पे इसको रखूँगी। कट स्लीव ब्लाउज है और पैडेड ब्लाउज है, princess cut में बनेगा। तो पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। यहाँ पर जो लाइनिंग फैब्रिक है ये हमने यहाँ पे लिया है, ब्लाउज की लाइनिंग है ये, और इसको हम जो है लगभग 80 सेंटीमीटर लाइनिंग यहाँ पे लग जाती है, उससे भी कम लगेगी क्योंकि ये लड़की जो है वो काफ़ी पतली है। इसका जो साइज़ है वो हम यहाँ पे 30 इंच, इसका जो चेस्ट साइज़ है वो 30 इंच है और जो कमर का साइज़ है वो 24 इंच है। तो उस हिसाब से हम इसको यहाँ पे कट करेंगे। तो नॉर्मली जैसे मैं आपको बताती हूँ, ब्लाउज में हम लाइनिंग को किस तरीके से फोल्ड करते हैं। सबसे पहले हम कपड़े को सीधा खोल देते हैं, उसके बाद जो है ये दोनों किनारे पकड़ के हमको इसे इस तरीके से फोल्ड करना है। यहाँ पे जो 30 नंबर का साइज़ है, 30 नंबर का हम ये ब्लाउज बना रहे हैं, तो उसके लिए जो चौड़ाई हम लेंगे 30 का 1/4 करेंगे। 30 का 1/4 आएगा 7.5 इंच, उसमें 2 से 2.5 इंच हम प्लस कर लेंगे तो लगभग आएगा 11 इंच। 11 इंच पे मैं यहाँ पे आपको ये design जो है 10 से 11 इंच पे मैं यहाँ पे आपको कट करके बताऊंगी। आप अगर मार्जिन ज़्यादा नहीं चाहते हैं तो कम बनाइएगा, कम चौड़ाई कट कीजिएगा। मैं यहाँ पे विथ मार्जिन कट कर रही हूँ, तो विथ मार्जिन मैं यहाँ पे 11 इंच इसकी चौड़ाई ले रही हूँ, क्योंकि शादी के बाद लड़कियां काफ़ी हेल्दी हो जाती हैं। तो अभी इस लड़की की शादी होने वाली है, इस वजह से हमने जो है इसके ब्लाउज में मार्जिन ज़्यादा रखना है, तो हम इसको थोड़ा सा एक्स्ट्रा ले लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पे हमने जो है इसको 11 इंच पे यहाँ पे निशान लगा लेना है। इस तरह से आप जो है बराबर करके 11 इंच पर यहाँ निशान लगा लेंगे। ये देखिए, 11 इंच पर हमारा ये कपड़ा फोल्ड हो गया। नॉर्मली जो हमारा फिटिंग साइज़ है वो है हमारा ये 7.5 इंच। 1 इंच एक्स्ट्रा हम ले रहे हैं princess cut के लिए, और यहाँ पे देखिए 2 इंच एक्स्ट्रा हम ले रहे हैं, वो ले रहे हैं फिटिंग के लिए। तो इस तरीके से हमने 11 इंच चौड़ाई लेके और पूरे कपड़े को पहले ही कट कर देना है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पे हमने इसको कट कर लिया है। अब हम इसे 4 फोल्ड करेंगे, जो कि इस तरीके से करते हैं हम। एक पल्ला ऊपर नीचे हमारा यहाँ पे रहता है, एक पल्ला आगे का हमारा ऊपर बड़ा रहता है और ये नीचे का पल्ला है। अब हम इस पे जो निशान बनाएंगे वो हम कुछ इस तरीके से बनाएंगे। ये जो हमारा ब्लाउज है कपड़ा, ये पहले हमें इसको चेक करना है इस तरीके से। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो गहराई है ये हमारी बहुत ज़्यादा है। यहाँ देखिए ये जो गहराई है हमारी, ये लगभग हमारी जो है साढ़े सात से भी ज़्यादा आ रही है। तो हमको जो है आगे का गला ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े छः इंच रखना है। तो इस हिसाब से हमको जो है यहाँ से इसको कट करना है, यानी ऊपर की साइड से हमें design को कट करना होगा इस तरह से, तभी हम इस design को स्टिच कर पाएंगे प्रॉपर आगे नेक पर। तो हमने पहले इसको निशान लगा लिया। उसके बाद हमें ये देखिए ये निशान हमारा है, यानी जो अंदर अंदर हमारी सिलाई है वो लगभग साढ़े छः पौने सात इंच का ये हमारा गैप है। तो यहाँ पे हम सिलाई के लिए थोड़ा सा कपड़ा यहाँ पे छोड़ देते हैं, थोड़ा सा कपड़ा यहाँ, दोनों साइड हमने stitching के लिए कपड़ा ले लिया। उसके बाद हमारा जो बच रहा है ये बच रहा है छः इंच, यानी कि तीन इंच जो है हम गले की चौड़ाई रखेंगे। और ये जो हमारा हिस्सा है ये देखिए साढ़े छः इंच, तो हमें जो गले की चौड़ाई रखनी है वो तीन इंच रखनी है। यहाँ से हमको पता चलता है जब हम यहाँ पे दोनों साइड कपड़ा छोड़ देते हैं stitching के लिए तो तीन इंच पे हमको Cutting करना है। शोल्डर आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो यहाँ देखिए शोल्डर भी मैं यहाँ पे तीन इंच का ही रख रही हूँ इस तरीके से। अब आप ध्यान से देखिएगा कि किस तरह से मैं यहाँ पे नाप रही हूँ। यहाँ हमने दो निशान लगा लिया। ये हमारा ठीक सेंटर का निशान है, ये निशान हमारे गले की Cutting का है जो कि हम तीन इंच पे करेंगे। शोल्डर की चौड़ाई हमको तीन इंच रखनी है इस तरीके से। तो अब जो है Cutting हमारी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने छः इंच की Cutting, यहाँ पे ऊपर कंधे का हमको छः इंच Cutting रखना है। आप चौड़ा करना चाहें तो चौड़ा कर सकते हैं क्योंकि stitching के बाद ये और पतला हो जाएगा। तो आप हाफ इंच और चौड़ा कर सकते हैं, लगभग साढ़े छः इंच, ताकि जो है दोनों ओर सिलाई लगने के बाद आपका जो ये कंधा है वो ज़्यादा पतला ना हो। तो साढ़े छः इंच पर मैं यहाँ पे निशान लगाऊंगी। तो यहाँ देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे साढ़े छः इंच पर निशान लगा लेते हैं। आर्म होल हम ले लेते हैं यहाँ पे साढ़े छः इंच। इस तरह हमने इसको मिला लिया। अब हम इसको गोल शेप कर देंगे। कट स्लीव है इसलिए हम इसकी जो चौड़ाई है वो हमने बढ़ाई है थोड़ी। अब हम इसको इस तरह से कट कर देते हैं। कंधे को अलग कर लेंगे। तो यहाँ देखिए इस तरह हमने इसको दोनों पार्ट अलग-अलग कर लेना है। फ्रंट पार्ट में हमको गले की Cutting नहीं करनी है। इस तरह हम जो है आर्म होल का पहले निशान ड्रॉ करेंगे। ये आर्म होल हो गया हमारा। गला तीन इंच पर है लेकिन हमें Cutting नहीं करनी है, गला हम डायरेक्ट स्टिच करेंगे। और यहाँ पर हम जो है princess cut ड्रॉ करेंगे, साढ़े तीन इंच पर यहाँ से निशान लगाएंगे। ऊपर से हम लगा लेंगे लगभग साढ़े दस इंच।
इसे हम इस तरह से मिला देते हैं। यहाँ से हमने इसको मिला दिया आर्म होल को। यहाँ पे हम एक इंच लेंगे, ये मैंने आपको कई बार बताया है। ज़्यादा पतली लड़कियाँ होती हैं तो हमें ज़्यादा गहराई नहीं देनी है। एक इंच पर हम इसको हल्का सा कर्व देते हुए मिला देंगे। यहाँ से हम ले लेंगे लगभग हाफ इंच, पौना इंच तक और इसको हम इस तरह से मिला देंगे। तो ये देखिए, ये हमारा जो है Cutting तैयार हो गया। ये हमारा फ्रंट का Cutting है, इसको हम पहले कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने princess Cut जो है फ्रंट पार्ट का Cutting कर दिया है। अब हम बैक पार्ट कट कर लेंगे। तो बैक पार्ट के लिए हमने कंधा नापा था तीन इंच, तीन इंच पर हम निशान लगा लेंगे। जितना डीप आपको नेक चाहिए उतना डीप आप यहाँ से ले लेंगे। तो यहाँ पे देखिए डीप मैं यहाँ पे रख ले रही हूँ लगभग दस इंच और यहाँ से हम थोड़ा सा वी शेप देते हुए इस तरीके से नेक को मिला देते हैं। अब हमें इसे कट कर लेना है। ये ब्लाउज हम बैक हुक में बनाएंगे तो ये Cutting हम बाद में कर लेंगे। तो यहाँ पे हम हमारी नॉर्मल जो Cutting थी वो सारी Cutting हो गई है। अब मेन फैब्रिक पे हमको इसे कट करना है, तो वो किस तरीके से करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले जो है हम फ्रंट पार्ट ही कट कर लेते हैं। उसके लिए हम सबसे पहले कपड़े को जो है सीधा इस तरीके से नेक को अच्छे से सेट करके बिछा देंगे। और जो हमारे ये सेंटर वाला हिस्सा था इसको हम यहाँ से मिक्स करेंगे इस तरह से, सेंटर से सेंटर को मिलाते हुए इस तरह सेंटर से सेंटर मिलाते हुए हमको जो है इसको अच्छे से चारों ओर से पिन कर लेना है। उसके बाद हम इसको कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये पीस हमने यहाँ पे कट कर लिया। ये हमारा फ्रंट पार्ट है जो कि हम जो है princess Cut वाला Cutting करने के बाद इसको इस तरह से रख के कट कर लिए। अब हम दोनों साइडों के पार्ट को, यहाँ वाला जो हमारा पार्ट है उसे भी कट कर लेंगे और बैक साइड को भी इसी कपड़े में रख के कट कर लेंगे।
इसी तरीके से हम जो है इस पीस को भी कट कर लेंगे और यहाँ पे जो बचा हुआ फैब्रिक है इसको डबल रख के और हम बैक पार्ट को भी कट कर लेंगे। बैक पार्ट आप कहीं भी रख के कट कर सकते हैं इसके लिए, क्योंकि यहाँ पे हमारा जो है ये पोर्शन खुला हुआ है। बैक हुक बनाएंगे हम तो हम इसको यहीं पर रख के कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने इसको कट कर लिया है, बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट दोनों हमने कट कर लिया है। अब हमको मेन पार्ट कट करना है। ये जो हमने फ्रंट पार्ट कट किया था इसको हम एक और लाइनिंग पे कट करेंगे। ये भी मैं आपको बताती हूँ कि कई बार हमें जो है डबल लाइनिंग कट करनी होती है, क्योंकि हमारा जो ऊपर का टॉप का फैब्रिक है ये काफ़ी पतला है, तो इसको सपोर्ट देने के लिए एक लाइन एक लाइनिंग चाहिए और एक और लाइनिंग हमको चाहिए होती है जो कि हम यूज़ करते हैं princess Cut में कप सेट करने के लिए। तो यहाँ पे हम जो है अपना एक और लाइनिंग यहाँ पे हम इसको फ्रंट पार्ट को ही केवल कट करना है, बैक पार्ट को आपको सिंगल ही रहने देना है। केवल फ्रंट पार्ट हम यहाँ पे कट कर लेंगे बचे हुए लाइनिंग में। तो यहाँ पे हमने ये कट कर लिया और दूसरा हम तो यहाँ पे हमने दोनों पार्ट के लिए लाइनिंग को कट कर लिया है। अब हम इसको स्टिच करेंगे, वो मैं आपको बता देती हूँ कैसे हम स्टिच करना है। सबसे पहले तो एक लाइनिंग आपका कपड़े के साथ सेट हो जाएगा और एक लाइनिंग आपको सिंगल स्टिच करनी है। तो ये जो हमारी लाइनिंग है ये सिंगल स्टिच होगी, इसको हम इस तरीके से यहाँ पे रखेंगे और ये यहाँ पे। अब हमको यहाँ से पकड़ के इसको स्टिच कर देना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये तो हमने इसको अटैच कर लिया लाइनिंग को। उसके बाद हमें क्या है, ये जो हमारा कपड़ा है मेन कपड़ा, इसके साथ एक लाइनिंग को पकड़ करके सिलाई लगा लेनी है। आप पहले इसको किनारे से सिलाई लगा लीजिएगा क्योंकि ये काफ़ी स्लिपी कपड़ा होता है। तो इस तरीके से पहले सिलाई लगा के फिर दोनों को अटैच करना है आपको उसी तरीके से जैसे हमने लाइनिंग अटैच किया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए हमने इसको जोड़ लिया है। अब हम इसमें कप अटैच करेंगे। तो कप अटैच करना मैंने आपको कई बार बताया है किस तरीके से करते हैं। यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे सबसे पहले तो।
साढ़े दस इंच पे हमने निशान लगाया था तो साढ़े दस इंच पे हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे। देखिए यहाँ निशान हमारा दिख रहा है साढ़े दस पे। इधर साइड भी हम साढ़े दस पे निशान लगा लेंगे। और यहाँ पे छोटा साइज लगेगा कप का, बिल्कुल छोटा साइज है, तीस नंबर ये कप है। इसको हम पहले उल्टा कर लेंगे। उल्टा करने के बाद जो है इसका हम क्रॉस निकाल लेंगे इस तरीके से। ये देखिए क्रॉस पॉइंट आपको मिल गया। ये पॉइंट हमको यहाँ पे पिन करना है। इस तरह से आपको जो है क्रॉस पॉइंट पे बिल्कुल पिन कर देना है। इस तरीके से हम यहाँ पे पिन को लगा देंगे। उसके बाद हम इसको प्रेशर देके इस तरह सीधा कर लेंगे। अब देखिए सिलने के टाइम हमें क्या करना होता है, बिल्कुल सिंपल। यहाँ से बिल्कुल सीधा आपका जो ये दिख रहा है सिलाई, यहाँ से आपको पकड़ना है और इसको घुमाते हुए गोल में सिलाई लगा लेनी है, जिससे कि आपका कप जो है बिल्कुल आसानी से अटैच हो जाएगा। उसके बाद एक कप सिलने के बाद आप दूसरा कप सेट कीजिए। उससे क्या होता है कि कप जो है आसानी से सिल जाते हैं और अच्छे से बैठ जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोनों कप हमने यहाँ पे अटैच कर दिया है। अब हम इसको फ्रंट पल्ले को ऐसे रखेंगे। यहाँ देखिए हमने साइडों से इसको यहाँ पे थोड़ा सा सिलाई लगा के इसको अटैच कर लिया ताकि ये हिलेगा नहीं इस तरीके से। अब हमें इसको इसके ऊपर रखना है, उल्टा करके रखना है। ये हमारा उल्टा साइड है, उल्टा करके हम यहाँ पे रखेंगे। अब आपको साइड बूट लगाना होगा मशीन में, क्योंकि यहाँ पे जो वर्क है ये काफ़ी हैवी वर्क है। तो साइड बूट लगा के, और ये जो आपको सिलाई दिख रही है, ये जो design दिख रहा है, बिल्कुल इसके किनारे किनारे आपको सिलाई लगानी है। और उसके बाद हम यहाँ पे नीचे भी सिलाई लगा देंगे। दोनों साइड सिलाई लगने के बाद इसको पलट देना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने इसको सिलाई लगा दिया है, बिल्कुल किनारे किनारे पे हम यहाँ पे इसको सिलाई लगाए हैं। अब हमें क्या करना है, सिलाई से थोड़ा हट के हमको यहाँ पे कपड़े को कट करना है इस तरीके से। यहाँ पे हमने कपड़े को कट कर लिया। छोटे छोटे कट्स लगा देंगे ताकि इसको पलटने के बाद जो है ये काफ़ी अच्छे से बैठ जाए। नीचे की साइड भी हमने यहाँ पे जो है दोनों को सिलाई लगा दिया है। तो अब ये पल्ला हमारा स्टिच हो गया है, इसको हम पलट लेते हैं।
यहाँ पे हम इसको अच्छे से पलट लिए हैं। अब यहाँ पे अगर आप चाहें तो सिलाई लगा सकते हैं, वरना अगर यहाँ पे सिलाई नहीं लगे तो हाथ से भी आप इसको जो है थोड़ा सा कच्चा कर देंगे तो ये जो है सेट हो जाएगा बिल्कुल अच्छे से। नीचे की साइड हम यहाँ पे किनारी पे सिलाई लगा देंगे, दोनों साइडों में भी सिलाई लगा देंगे ताकि ये जो है पल्ला हमारा इधर उधर खिसके नहीं। तो हमारा ये लगभग फ्रंट पल्ला जो है काफ़ी अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए ये हमारा जो है फ्रंट पल्ला तैयार हो गया है। हमने इस पे भी सिलाई लगा दिया है, नेक लाइन पे नीचे भी सिलाई लगा दिया है, साइडों से भी सिलाई लगा दिया है। अब एक्स्ट्रा जो भी ऊपर नीचे आपको यहाँ पे दिख रहा है इसको आप छांट के बराबर कर लीजिए। कपड़ा काफ़ी ज़्यादा ये स्लिप करने वाला है, इस वजह से इस तरह के आपको जो है छटाई करनी पड़ेगी ऐसे कपड़ों में, क्योंकि ये कपड़ा इधर उधर स्लिप होता है। तो आपको जो है फाइनल छटाई करके ही स्टिच करना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए मैं इसको जो है छाट के बराबर कर देती हूँ दोनों को अटैच करने के बाद। तो इस तरह से यह हमारा फिनिशिंग के साथ छटाई हो गया। अब हम बैक पार्ट को एक दूसरे के साथ पहले हम बैक पार्ट को लाइनिंग और कपड़े को अटैच कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए पीछे वाला पल्ला जो है अस्तर के साथ हमने कपड़े को अटैच करके चारों ओर से सिलाई लगा दी है दोनों साइड की। अब हम यहाँ पे पट्टी लगाएंगे। तो एक साइड हमको जो है लाइनिंग कपड़े की पट्टी लगानी होती है। तो ये देखिए लाइनिंग कपड़े की लगभग दो इंच चौड़ी पट्टी है। आपको इस तरह से ऊपर साइड से रख के सिलना है और अंदर की तरफ फोल्ड करके इस तरह से और एक बार और सिलाई लगा देनी है। ये वाली पट्टी हमारी जो है हुक की पट्टी हो जाएगी। तो ये पट्टी हमें ऊपर से लगानी है और हम मेन फैब्रिक ले लेंगे। मेन फैब्रिक की एक पट्टी हमको लगानी है तो वो पट्टी हम लगाएंगे नीचे की तरफ से। ये लगभग चार इंच चौड़ी पट्टी है। इसको आपको जो है आप इसके साथ अस्तर लगा करके लगाएंगे तो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा स्लिप हो रही है। तो यहाँ पे मैं इसके साथ लाइनिंग लगा देती हूँ। इस तरह से लाइनिंग का सपोर्ट लेकर के आपको जो है इस पट्टी को लगाना है। तो ये पट्टी आपको नीचे की तरफ से लगानी है। यहाँ नीचे आपको इसको ऐसे रखना है, यहाँ पे आपको सिलाई लगानी है। उसके बाद आपको जो है ये पट्टी बाहर की तरफ लाके और जो सिलाई हमने लगाई है उसी सिलाई पे हमको इसे इस तरह से लगा के इसको स्टिच कर लेना है। दोनों साइड हम पट्टी लगा लेते हैं और बैक साइड में हम दो प्लेट भी लगा लेते हैं ताकि ये जो है हमारा तैयार हो जाएगा बैक पल्ला। उसके लिए जो है सेंटर से हम नीचे की तरफ बिल्कुल यहाँ कंधे का सेंटर लेते हैं, नीचे की तरफ से आपको पाँच इंच लेंथ लेकर के दो प्लेट लगा लेनी है। तो इस तरह से हम जो है दोनों साइड में पट्टी और प्लेट लगा लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ देखिए ये जो है हमने दोनों साइड पट्टी लगा दी है। ये हमने पट्टी लगा दिया इधर की तरफ भी और इधर की तरफ भी, ये तुड़पाई हो जाता है ये वाली पट्टी। अब हम इसमें गले की पट्टी लगाएंगे, तो उससे पहले ये देखिए इसको हमें इस तरह से बराबर रख लेना है। अब आप देख सकते हैं निशान लगा लिया है मैंने इसको, ताकि हम जो है गले की पट्टी इसको इस तरीके से स्टिच कर देंगे। ये एक्स्ट्रा कपड़ा है, इसे हम छटाई कर देंगे। यहाँ से हमें गले की पट्टी अटैच करनी है। गले की पट्टी कैसे हम निकालेंगे, आप चाहें तो चौड़ी पट्टी भी निकाल सकते हैं। मैं यहाँ पे उरेब पट्टी आपको कट करके दिखाती हूँ। यहाँ पे हमने ये कपड़ा ले लिया जो हमारा लाइनिंग फैब्रिक बचा हुआ था, इसको हमें तिरछा कट करना है इस तरीके से। उरेब पट्टी हम यहाँ पे कट कर लेंगे। फ्रंट साइड में हमारा गला ऑलरेडी बना हुआ है, तो फ्रंट साइड में हमको पट्टी लगाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ हमको बैक साइड में पट्टी लगानी है। तो यहाँ पे देखिए ये उरेब पट्टियां हमने कट कर ली है, इनको हम आपस में जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद ये पट्टी हम इसके ऊपर लगाएंगे। तो ये पट्टी हम इस तरह से डबल फोल्ड करके और यहाँ से इस तरह से सिलाई लगा लेंगे और इसको अंदर की तरफ फोल्ड करके और फिर कच्ची सिलाई लगा लेंगे, क्योंकि यहाँ पे तोड़पाई होती है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने जो है इसको पट्टी को लगा दिया है और इसे स्टिच कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, हमारा बैक पल्ला तैयार हो गया, तो अब हम इसको कंधे के साथ अटैच कर देंगे। तो यहाँ पे हमने दोनों ब्लाउज को कंधे को इस तरीके से रखना है। इसके बाद हम दोनों साइड के शोल्डर को अटैच कर देंगे। उसके बाद क्योंकि ये ब्लाउज कट स्लीव है तो हम यहाँ पे उरेब पट्टी लगाएंगे। तो दोनों साइड जो है जिस तरह हमने गले पे लगाया है उसी तरीके से तिरछी पट्टी यहाँ पे भी लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने जो है तिरछी पट्टी को इस तरीके से लगा दिया है और उसके बाद हमने सीधी साइड से ही इसको पकड़ करके थोड़ा थोड़ा सिलाई लगा दिया है। अब आप देख सकते हैं ब्लाउज हमारा कुछ इस तरीके से लुक में आ रहा है। यहाँ पर हमने पहले ही सिलाई लगा के पलट दिया था, तो नीचे की साइड हमें कुछ नहीं करना। इधर की साइड ये पल्ला हमारा बड़ा हो रहा है, जिसको हम यहाँ पे ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ऐसे अंदर की तरफ दो बार इस तरह फोल्ड करते हुए जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको अंदर की साइड ऐसे फोल्ड करके और कच्ची सिलाई लगा लेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारी तोड़पाई हो जाएगी। तो दोनों साइड हमने इसी तरीके से यहाँ पे भी अंदर एक्स्ट्रा कपड़ा है जो उसको फोल्ड कर लेना है, ताकि जो हमारा ये पल्ला है ये बराबर आ जाए।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो है हमने दोनों साइड के कपड़े को फोल्ड कर दिया है। यहाँ हम कच्चा सिलाई लगा दिए हैं तुरपाई करने के लिए। अब हम इसमें फिटिंग लगाएंगे। तो फिटिंग बहुत ही आसान तरीका है फिटिंग लगाने का। आप इस तरीके से पिन की हेल्प से जो है ना पहले इसको इस तरह से बंद कर दीजिए। यहाँ पे आप इसको एक दूसरे के ऊपर चढ़ा के, क्योंकि यहाँ पे हमारी उकाई लगती है तो हम यहाँ पे पहले पिन से इसको पैक कर देते हैं। अब हम इसको इस तरह से बिछा लेते हैं, बराबर सीधे की साइड हमको इसे बिछाना है। और यहाँ पे हम फिटिंग का निशान लगाएंगे। तो फिटिंग का निशान हम कुछ इस तरह से लगाएंगे। हमारी फिटिंग थी तीस इंच पे, तो तीस इंच का आधा हो गया पंद्रह इंच। तो हम पंद्रह इंच में आधी इंच और एक्स्ट्रा लेके साढ़े पंद्रह इंच पर निशान लगाएंगे। कप के ऊपर से हमने फीता रखा है, इस तरह से देखिए हमने यहाँ पे साढ़े पंद्रह इंच पर निशान लगा लिया। ये हम यहाँ से सीधा इस तरह से निशान लगा देंगे। इसके बाद नीचे की साइड आ जाते हैं, जो कि हमारा अट्ठाईस इंच था। तो अट्ठाईस इंच का आधा हो गया चौदह इंच, सॉरी छब्बीस इंच हमारा कमर साइज है, अट्ठाईस इंच नहीं। तो यहाँ पे छब्बीस का आधा हो गया तेरह इंच, तो तेरह इंच पे हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे इस तरीके से। यहाँ पे जो हमने आधा इंच एक्स्ट्रा लिया है वो हमने पैड की वजह से लिया है, क्योंकि ये जगह घेरता है। तो हमने यहाँ पे साढ़े पंद्रह पे लगाया है और ये तेरह इंच पे लगाया है। अब आपको सिंपल जो है इसके ऊपर दोनों साइड सिलाई लगा देनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए दोनों साइड हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसको दिखा देते हैं आपको इसका फाइनल लुक कैसा आएगा। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये ब्लाउज जो है तैयार होता है। अब हमको इसमें डोरी और लटकन बनानी है। ये देखिए इस तरह से हमारा डीप नेक के साथ कट स्लीव में ये ब्लाउज बन के रेडी हो गया। इसमें हमको तुड़पाई करनी है। तुड़पाई के बाद हम ये वाली सिलाई निकाल देंगे। यहाँ भी तुड़पाई करके ये सिलाई निकाल देंगे। यहाँ पे हम हुक लगा लेंगे और नीचे की साइड हमको यहाँ पे आई बना देना है। अब ये हुक और आई का पट्टी इसको हमें तैयार कर लेना है। अब हम डोरी बना लेते हैं इसकी। तो डोरी हमें कैसी बनानी है, ये हमारे पास जो कपड़ा बचा हुआ है इसमें हम डोरी कट करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से आपको जो है ना उरेबी पट्टी निकालनी है डोरी बनाने के लिए। ये हमारे बचा हुआ फैब्रिक है जिसमें हम उरेबी पट्टी निकालेंगे।
ये देखिए एक पट्टी ये निकल गया। इसी तरीके से एक और पट्टी निकाल लेंगे। क्योंकि यहाँ पे हम गुच्छे वाली लटकन बनाएंगे तो मैं आपको यहाँ पे पूरी वीडियो दिखा देती हूँ कैसे बनाते हैं। ये देखिए दो पट्टियाँ हमने ये उरेब निकाली हैं, इसमें हम डोरी बनाएंगे। और जब हम यहाँ पे लटकन बनाएंगे उसके लिए भी हम यहाँ पे पट्टी कट कर लेते हैं। छोटे-छोटे चौकोर पीस कट करने हैं हमको। तो यहाँ देखिए इसकी चौड़ाई जो हमने ली है साढ़े तीन इंच है, तो साढ़े तीन इंच चौड़ाई पे ही हमको यहाँ पे चौकोर पीस कट करना है। तो अब इसी तरीके से इसी साइज़ के हमको जो है कई सारे पीसेस कट कर लेने हैं। इस तरह से हम कई सारे पीसेस इसमें कट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स अब हम इसकी जो है डोरी और लटकन आपको बना के दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो हमने डोरी कट किया था, लटकन बनाने के लिए हमने पट्टी कट किया था। एक धागा लेंगे हम जिसमें गांठ लगा के हमें इसको इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए और उसके बाद ये सिलना है। जो हम इसके टॉप पर इसको स्टिच कर देंगे तो ये धागा जो है अंदर की तरफ हमारा जो है पैक हो जाएगा, जो कि बाहर नहीं निकलेगा जब हम डोरी को उल्टा करेंगे तो। तो यहाँ पे हमको जो है इसको इस तरह से सिलाई लगा देनी है। ऊपर की तरफ हमको थोड़ा सा चौड़ा ही रखना है। उसके बाद देखिए धागे को हमें जो है इस तरीके से पकड़ के, धागा हमारा कपड़े के अंदर रहेगा। ये देखिए धागा जो है हमारा कपड़े के अंदर रहेगा और फिर कपड़े को हमें स्टिच कर देना है। इस तरह से जो है हम सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से देखिए धागे को अंदर करते हुए और कपड़े पे हमको जितनी मोटी हमको डोरी चाहिए उस हिसाब से हमको इसको स्टिच कर लेना है। अगर हमको पतली डोरी चाहिए, इसीलिए मैंने पतला धागा लिया है ताकि हम डोरी जो है बना सके। तो इस तरह से हम जो है इसको स्टिच कर लेंगे। तो इस तरीके से जो है पूरी डोरी को हमें स्टिच करके उसके बाद उल्टा करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये वाला जो कपड़ा है ये काफ़ी लमड़ने वाला कपड़ा जिसको बोलते हैं, ये बिल्कुल स्प्रिंग की टाइप कपड़ा है। तो इसको बनाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, तो आप जो है केयरफुली बनाइएगा इसको आराम से इस तरह से बना के, और धागे को हम बाहर की तरफ नीचे निकालते हुए और सिलाई लगा लेंगे। धागा आपका बीच में कहीं भी पकड़ में नहीं आना चाहिए, नहीं तो फिर डोरी उल्टी नहीं होगी। तो इस तरह से जो है हम इसको निकाल लेते हैं। अब क्या है, धागे को हम इस तरह खींचेंगे तो जो हमने ऊपर की साइड चौड़ा रखा था तो वहाँ से इसका मुंह अंदर घुस जाएगा। और ये देखिए यहाँ से हम जो है डोरी को इस तरह से सीधा कर लेंगे। ये देखिए डोरी अपने आप जो है खिसकती जा रही है और सीधी होती जा रही है। तो इस तरह से जो है हमको डोरी को सीधा कर लेना है। तो यहाँ पे हमने डोरी को सीधा कर लिया है। अब मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ, ये डोरी अभी भी ना थोड़ी सी फूली हुई मोटी लग रही है, तो हम इसको जो है थोड़ा सा पतला बनाएंगे। उसके लिए यहाँ पे देखिए हम इस तरह से डोरी को मशीन में दबा के और फिर ऐंठन इसमें बनाएंगे। ऐंठन बना के ये डोरी जो है अलग तरह की डिज़ाइन की डोरी बनेगी। तो यहाँ देखिए इस तरह से हम इसको अच्छे से ऐंठन बना लेते हैं और इसके बाद हम इसको इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। इस तरह से जो है मशीन पे धीरे धीरे आपको स्टिच करना है। पीछे से आपको डोरी को अच्छे से पकड़ लेना है और उसके बाद से आपको इस तरह से खींचते जाना है। अगर आपसे भी गलती से कभी मोटी डोरी बन जाए या आपको डोरी पलटने में प्रॉब्लम होती है तो थोड़ी सी मोटी डोरी बना के भी आप जो है इस तरह की डोरी उसको कन्वर्ट कर सकते हैं ऐंठन वाली डोरी में। ये भी पतली बनती है और रेडीमेड डोरियों की तरह ही दिखती है। तो यहाँ देखिए इस तरीके से जो है हम इसको ऐंठन बना लेंगे। अब इस तरह हम जो है देखिए डोरी को इस तरह से घुमाते जाएंगे, घुमाते जाएंगे और उसके बाद से उस पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे हमने जो है डोरी पे इस तरह से घुमा घुमा के सिलाई लगा लिया है। इसी तरीके से जो है हम दोनों डोरी जो हमने बनाई थी वो दोनों डोरी उस पर भी हम इसी तरीके से सिलाई लगा लेंगे। तो सिलाई लगाने के बाद जो है ये डोरी कुछ इस तरह की नज़र आएगी। ये देखिए इसको जो है अब हम अपोजिट साइड जो है इसको घुमाएंगे। ये देखिए अपोजिट साइड हमको इसको घुमाना है ऐसे, जिस तरीके से घूमी हुई है उसके अपोजिट साइड जब हम घुमा देंगे तो ये बिल्कुल जो है इस तरह से ऐंठन वाली डोरी बनके तैयार हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से। अब ये देखिए यहाँ पे हमने जो है डोरी को घुमा लिया है अपोजिट साइड, तो ये ऐंठन वाली डोरी बनके रेडी हो गई है हमारी। यहाँ देखिए इस तरह से हमने ये डोरी बना के रेडी कर लिया। काफ़ी सुंदर लगती है ये डोरी, आप आसानी से। और ये डोरी जो है खुलती भी नहीं है ब्लाउज में, खिसकने का जो टेंशन होता है कि डोरी खिसक के खुल जाती है, तो ऐसा इसके साथ नहीं होता है। काफ़ी अच्छी डोरी ये बनती है। अब हम इसके लटकन बना लेंगे, जिसके लिए मैंने चौकोर पीसेस कट किया था उसको हम इस तरह से ट्रायंगल बनाएंगे और एक कॉर्नर पे इन डोरियों को रख के स्टिच कर लेंगे।
तो यहाँ पे एक कॉर्नर हमको इसको स्टिच कर देना है। कॉर्नर की साइड थोड़ा सा कपड़ा ऊपर की तरफ फोल्ड कर देंगे। यहाँ देखिए इस तरह से, और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देंगे। यहाँ पे देखिए इस तरह से हमने इसको तैयार कर लिया। अब हमें इसमें चार पांच लगाना है, तो इसी तरीके से हम जो है थोड़े गैप पे, डेढ़ इंच के गैप पे इस तरह से इसको लगाएंगे और सिलते जाएंगे।
हम्म बच्चा
तो इस तरह से जो है हमको थोड़ा थोड़ा पकड़ के और स्टिच कर लेना है। इसी तरीके से हम जो है पांचों, इसमें मैं एक में पांच लगा रही हूँ। तो इस तरह से देखिए तीसरा पल भी हम ऐड कर लेंगे।
क्या बेटा?
तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको जो है ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी कि हम किस तरीके से हैवी वर्क के ब्लाउज़ को बनाएं।
क्या बेटा?
तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
चुप चुप।
और अगर अभी तक आपने चैनल SUBSCRIBE नहीं किया है, मेरे चैनल पे नए आए हैं तो चैनल SUBSCRIBE कर लीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पे आपको रेगुलर जो है ब्लाउज़ के और ड्रेसेस के ट्यूटोरियल्स देती हूँ और काफ़ी अच्छे से मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश करती हूँ।
उधर नहीं उधर मम्मी वो कह रही बोल रही है।
उसके बावजूद भी अगर आपको कुछ डाउट हो तो आप जो है मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, मैं आपके डाउट को क्लियर कर दूँगी।
वो क्या है? दो का दो का
इस तरीके से देखिए हमने जो है इसमें लटकन को लगा लिया है। डोरी बनाने के बाद मैं आपको इसका फाइनल लुक दिखा देती हूँ।
ये क्या है?
तो यहाँ देखिए ये हमने चार लगा लिए, पांचवा भी मैं यहाँ पे लगा देती हूँ।
ये मच्छर भगा रहा है।
यहाँ एक डोरी में मैं पांच लूप लगा रही हूँ।
मच्छर भगा रहा है।
आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग लगा सकते हैं, दो तीन चार जितना आप चाहें उतना लगा सकते हैं।
मच्छर। गो। ओ दादा ये कटा था। मच्छर। पिटाई मारूँगा उसको मारूँगा।
तो इस तरीके से जो है हमने इसको तैयार कर लिया, पांचों हमने यहाँ पे बना लिया। अब एक आप ये देख लीजिए, ये वाली डोरी हमारी तैयार हो गई।
आओ तुम मेरे पास आओ मेरे पास मेरी गोदी में आओ।
इसी तरीके से हम दूसरी डो, डोरी को भी तैयार कर लेंगे।
नहीं रोते बेटा रोते नहीं
दूसरी डोरी में भी हम इसी तरीके से लूप्स को लगा लेंगे और ये भी हमारा तैयार हो जाएगा।
रोते नहीं नहीं होगा। ये बंद करूँ।
इसके बाद हम जो है इसको अपने ब्लाउज के साथ अटैच कर लेंगे।
हटो।
देखिए दोनों डोरी हमारी तैयार हो गई।
रुको इधर आओ इधर आओ दो देखो बंद करूँगा आओ।
अब हम इसे ब्लाउज के साथ अटैच कर लेते हैं।
आओ बंद करो।
देखिए ये ब्लाउज है जिसमें हमने डोरी को अटैच कर दिया है।
ए उठाओ मेरे को मेरे को उठाओ। मेरे को उठाओ।
अब इसमें तुड़पाई और हुकाई करने के बाद ये ब्लाउज पूरी तरह से फाइनल कंप्लीट हो जाएगा।
उठाओ तो सही।
तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।